हेगाय नमसकार आप लेगों का टाकिंग लाशेज के प्यारे से यूट्यूब फैंपे स्वागत है गायज आज की क्लास में लोग बात करने वाले हैं अच्छा 12 की भातीक विज्ञान की लास्ट यूनिट की प्यारे बच्चो बात करेंगे और आज की यूनिट में हम लोग बात करेंगे सुरू से लेके अंत तक टॉपिक क्यानि पूरा अर्धचालक प्यारे बच्चो इस वाली क्लास में क्लियर करने वाले हैं दो-तीन दिन की क्लासे नहीं आई थी कुछ कारण थी प्यारे बच्चो इसी कारण क्लास नहीं आए थी परन्तु अब आपके आगे एक-दो दिन या दो दिन या तिन दिन में पूरी फिजिक समाप्त हो जाएगी दो-तीन क्लास में पुरा लेक्षा समाप्त कर लेगी प्यारे बच्चो और बचे हुए सभी समयों में एक दिन या दो दिन में आपको सभी सेट साल्व करके मिलने लगेगा प्यारे बच्चो तो दो-तीन दिन के लिए जो लए जो क्लास नहीं आए थी समझ बाता है क्योंकि थोड़ी सी कमेंश्ट्री से रिलेटेड होती है कोई बात नहीं प्यार बच्छों कि आप जुड़े हम लोगों के साथ हैं तो आपके लिए कोई भी टॉपिक कोई भी चैप्टर हार्डर नहीं होने वाला है क्यों सुरू से अंतक चैप्टर का नाम ऐस हम इस class में क्यों अर्धचालक से related पढ़ेंगे इसलिए हमने क्यों अर्धचालक लगा के रखा है तो प्यारे बच्चों अर्धचालक को जानेंगे परंत उससे पहले जान लेते हैं जो ठोस होता है जो ठोस पदार्थ होता है पदार्थ के तीन भागों होते हैं थोस द्रव गैस तो ठोस जो होता है वो बिद्दुचालन के अधार पे किसी भी ठोस पदार्थ को हम तीन भागों में क्या कर सकते हैं बाट सकते है क्या आप इतनी बात समझ रहे हैं कि अर्थात बिद्दुचालन मतलब कहने का मतलब है कि जिसमें धारा का प्रवाह होता है धारा प्रवाह के आधार पर धारा प्रवाह के आधार पे किसी भी ठोस को तीन भागों में बाटा जा सकता है आईए वो कौन-कौन से वाग हो सकते हैं पैर बच्छो सबसे पहला होता है चालक दूसरा होता है आचालक और तीस्छा होता है आर्ध चालक पढ़तों की आपको पढ़ना है तो उनको हम deep करेंगे परंदू जो जीजे हमने पढ़ा है थोड़ी देर के लिए उसकी चर्चा कर लेते हैं प्यारवच्छो ध्यान से दिखेगा प्यारवच्छो विद्दुत चालन के आधाल पे किसी भी ठोस को तीन भागों में हम बाढ़ सकते हैं सबसे पहला होता है चालक दूसरा होता है अचालक तीसरा होता है अर्ध चालक अब चालक क्या होता है ध्यान से देखना चालक क्या होते हैं वे सभी पदार्थ जिनमें धारा का प्रवाह जिनमें बिद्दूत का चालन आसानी पुर्वक होता है सुगमता पुर्वक होता है उ कह सकते हैं कि ऐसे कुछ ठोस पदार्थ होते हैं जिनमें धारा का प्रवाज होता है वह आसानी से हो जाता है उन्हें हम क्या कहते हैं प्रवच्चों उन्हें हम क्या कहते हैं चालक कहते हैं चालक का आपका वह पदार्थ का एक्जांपल आप लेना चाहते हैं तो चालक का एक जामपल मिलेंगे कि जिनमें जो धारा का जो प्रवा होता है वो क्या होता है सुगमता प्रवाख हो सकता है अर्थात हम कह सकते हैं कि जो चालक होता है चालक में जो है बिद्दुत क्या जो चालन होगा चालक में जो आई होगी यानि हम कह सकते हैं इसमें आई जो होगा वो आ आई जो होता है आई इसमें फ्लो नहीं होगा मतलब कहनी का मतलब है कि वे सभी पदार्थ जिनमें धारा का प्रवाह नहीं होता है वो क्या कहलाते हैं अचालक कहलाते हैं एक बार मैं फिर से बोलाओं कि वे सभी पदार्थ क्या वे सभी पदार्थ जिनमें जो धारा होता है वो परवाहित नहीं होती है, वो क्या कहलाते हैं, अचालक कहलाते हैं, प्यारे बच्चों, अचालक का एक्जामपल हो सकता है, जैसे हम कह सकते हैं, लकडी, क्या हो सकती है, लकडी, फिर उसके बाद क्या हो सकती है, प्लास्टिक, क्या हो सकती है, प्लास्टिक, प्यारे बच इसไป की चरचा करेंगे थो अर्द्धा क्या होता है और डियान से लेका है oven चालक क्या होते हैं आईे स्था इस पढ़ना है तो यहां होपर थोड़ा जांके फिर अब ही आगे हम सिस्कों थे पदार्थ होते हैं कि जिन में धारा का प्रवाह नहीं होता है एक नार्मल ताप पर नार्मल टंपरेचर पर प्यारे बच्चो नार्मल टंपरेचर पर ध्यान से दिखेगा नार्मल टंपरेचर क्या नार्मल टंपरेचर पर जो करेंट होता है इसमें वो करेंट इसमें पतार्त होते हैं कि अगर इसमें नार्मली temperature पर रख दिया जा यह तिन पतार्तों में current का फ्लोओ नहीं होगा परन्तु क्या करें about temperature को increase करें प्यारे बत्चो टंप्रेचर को क्या करें को मिलता है कि जो आई होती है न आई इसमें क्या करने में बहने लगता है तो ऐसे पदार्थों को अरध चालक पदार्थ कहते हैं या या दूसरे पदार्थों में कह दें कि वे सभी पदार्थ जिनमें धारा का परवाह नहीं होता परंतु उसमें कुछ असुद्धियां मिला दें कुछ अपद्रब भी मिला दें तो उनमें धारा का परवाह होने लगे ऐसे पदार्थों को अर्धचालक पदार्थ कहते हैं ये इसका जो ए प्रद्द्द्चालक क्या होता है अचालक क्या होता है उम्मिद है कि आपको ये सारी चीजे समझ आई होगी हम हट जा रहे हैं प्यर्वच्छो आप इसका इक स्क्रिण सब्सक्राइब लिज लेज़ेगा थोड़ा सा अगली टॉपिक बदलने से पले अगली टॉपिक चला कर देते हैं जिससे कि जहां भी आपकी कोई भी डाउट ना क्लियर हुआ हो सारे डाउट यापकी क्लियर हो गए हो जानी चाहिए पर वेचे ध्यान से देखना मैंने क्या बोला कि बिद्दुचालन के आधार पे बिद्दुचालन का मतलब होता है कि इलेक्ट्रानों का चलना इलेक्ट्रानों का एक जगह से दूसरे ज़र जाना तो उसी को हम बिद्दुचालन के आधार पे किसी भी ठोस को किसी भी ठोस को हम क्या करते हैं तीन भागों में क्या कर सकते हैं बाट सकते हैं इस बात को पकड़ना है और वो तीन भाग कौन है प् conductor कहते हैं क्या कहते हैं conductor कहते हैं क्या कहते हैं conductor कहते हैं बात समझें यानि फर्ष्ट भाग होता है चालक क्या होता है चालक में current जो होती है वह आसानी से क्या होती है प्रवाहित होती है मतलब कहने का मतलब है कि वे सभी पदार्थ जिनमें current आसानी से प्रवाहित होती है वो क क्या कहलाते हैं चालक कहलाते हैं क्या इतिनी बात आपकी क्लियर हो रही आए दूसरा भाग कोन था भाई दूसरा भाग था आचालक जिसे हम कहते हैं इंसुलेटर क्या कहते हैं ध्यान से दिखना अब इंसुलेटर क्या होते हैं भाई वे सभी पदार्थ ऐसी पदार्थ जिन है इसका example होता है लकडी plastic होती है ध्यान से समझे है अगी हम बात करते हैं अर्धचालक की अर्धचालक क्या होता भर ठोस का ही रूप है परंत इसमें नारमल temperature पर नारमल टंपरेचर पर इस पे current की परवाहित होने की यानि current flow होने की दाजत नहीं होने देता परन्तु जैसे ही हम temperature increase कर देते हैं जैसे temperature वढ़ा देते हैं तो यह अपने अंदर से धारा का प्रवाह होने लगता है या होने देता है तो इन्हें हम अर्धचालक करते हैं तो प्यारे बच्चों अर्धचालक की परिवासा ऐसे हम दे सकते हैं कि वे सभी पदार्थ जिनकी ताप बढ़ाने पर धारा प्रवाहित होने लगते हैं वो अर्धचालक कहलाते हैं उसका प्यारा सा चलता प्यारे बच्चों और कम से कम आप लोग कमेंट करना आपका फर्ज बनता जिससे कि आपके कमेंट से हम लोगों के मोटिवेट में होते हैं हम लोग एक इनरजी प्राफ्स होती है कि हां बच्चे पढ़ रहे हैं बच्चों को समझ में आ रहा है आप लोग वीडियो देखने पाद चले जाते हैं उसके कोई रिप्लाई नहीं करते कोई कमेंट नहीं करते तो प्यारे बच्चों इससे थोड़ा सा हम लोग दी मोटिवेट हो जाते हैं किया बच्चे आप समझ आ रहा है नहीं है तो आप उसको लगातार प्रयास किजिए कि क्लास हम देख रह आप सेमी कंड़क्टर मतलब कहने का मतलब है कि अर्धचालक कितने प्रकार के होते हैं तो प्यारे बच्चों अर्धचालक जो होता है वो दो प्रकार का होता है सबसे पहला होता है नीज अर्धचालक जिसे हम नैज अर्धचालक भी करते हैं और दूसरा होता है प्रेकारका होता है एक क्या होता है निज अर्धचालक और एक क्या होता है अप द्रब्विचालक जिसे हम कह सकते हैं एक सुद्ध अर्धचालक एक क्या होता है असुद्ध अर्धचालक तो ध्यान से देखना अर्धचालक जो होता है प्यारे बच्चो वो दो प्रेकारका हो होते हैं ध्यान से देखना सबसे पहला क्या होता है वह सबसे पहला होता है नीज अर्ध-चालक यह नैज अर्ध-चालक और शेकिंड वाला होता है प्यारे बच्चों से जो होता है वो होता है बाह अर्ध चालक क्या होता है यह हम कहते हैं अपद्रब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब् तेरे एकदम आसान भासा में समझेंगे कि नैज अर्धचालक क्या होता है और बाहर अर्धचालक क्या होता है ध्यान से देखना पैरे बच्चो कि निज अर्धचालक होते हैं ऐसे अर्धचालक जिनमें किसी भी प्रकार के किसी भी प्रकार की कोई असुद्धियां न मिलाई गई हो वो क्या कहलाते हैं नेज अर्धचालक या निज अर्धचालक कहलाते हैं यानि कहने का मतलब है प्यारे बच्चो कि ऐसे भी अर्धचालक होते हैं जिनमें किसी भी परिकार का कोई मिस्रण नहीं किया जाता है अर्था को पूरे सुद्ध होते हैं वो सुद्ध अर्ध यह दो ऐसे प्यारे अर्धचालक होते हैं और बहुत सारे होते हैं यहां पर हम लोग क्यों दो का चरजा कर रहे हैं तो ऐसे दो प्यारे यह अर्धचालक है यदि सिलकान में किसी भी प्रकार की कोई मिस्रण नहीं करते हैं सिलकान पूरा सुद्ध है पूरा प्योर है पूरा पैरे बच्चो ध्यान से देखेगा जो चीज़े हमने समझा था वो चीज़े हम लोगों ने बना लिया है क्या हमने बताया कि वे अर्धचालक जिन में किसी भी प्रकार का मिस्रण नहीं किया गया हो वो न्यज अर्धचालक कहलाते हैं हमने आपको सिलिकान का एक सनचना बनाया है प्यार बच्चों आप देख लिजे कि पूरे इस सनचना के दौरान क्या हमने कहीं भी किसी भी प्रेकार की कोई असुद्धी मिलाई है नहीं मिलाया है तो इसमें जब हमने किसी भी प्रेकार की कोई अन्य प्रेकार की असुद्ध बढ़ जाती है ताप बढ़ाने पर इसमें धारा प्रवाइट होने लगता तो कैसे होता यारो दोस्तों द्यान से देखना बहुत इंट्रेस्टिक चीज़ बताने चाहरा हो कि ताप बढ़ाने पर इसमें धारा का प्रवाइट कैसे होता द्यान से देखो अगर ये मैं एक लाइन मूब कर दूँ यहां से और मैं बात करूँ कि इसका जो इलेक्टरान होता है इस वाले इलेक्टरान से बढ़े रहते हैं ये वाले जो इलेक्ट्रान होते हैं ध्यान से देखना ये दोनों इलेक्ट्रान इनके ये सिलकान का ये इलेक्ट्रान का ये इलेक्ट्रान दूसरे से बने रहते हैं परदू जैसे ही जो ही हम क्या करते ताप बढ़ाते हैं जैसे ही इसमें टंप्रेचर देते हैं इसको जैसे करने का मतलब है कि यह जो एक दूसरे से बधे हुए ने यह एक दूसरे का ऐसे कंपन करने लगते जिग जैग मोर्शन करने लगते जिसके कारण प्यारे बच्चो जिसके कारण यह जो यह बंध बना रहता है वो तूट जाता है क्या करता है तूट जाता है और तूटने के ब पुरे परिपत में घूमनें के लिए क्या हो जाएगा स्वतंत्र हो जाएगा यही बात होता है एक बार मैं फिर से मता रहा है या जो पास सिलकेन के पास जब हम लोगों ने इंप रिच में सा रिख यानि एक विख यह जालना मों तूटकर ये electron मुक्त हो गया और ये मुक्त हुए electron जो है प्यारे बच्चो मुक्त हुए electron पूरे अर्धचालuk में स्वतंत्र हो गोमने के लिए जिसके कारण अर्धचालक में current flow होने लगता है ये रहा आपका निज अर्धचालक की कहानी तो आप चाहे लिखना चाहो तो ताप बढ़ाने पर क्या होने लगता है? धारा का प्रवाह होने लगता है प्यारे बच्चों कि अगर किसी भी सुद्ध अर्धचालक में किसी भी सुद्ध अर्धचालक में अगर हम किसी भी प्रकार का अपद्रव्य मिला देते हैं प्यारे बच्चों किसी भी प्रकार की कोई भी असुद्धी मिला देते हैं किसी भी प्रकार का कोई भी असुद्धी मिला दें तो वो कौन सा अर्धचालक कहलाता है दोस्तों बाह या असुद्ध या अपद्रब्य अर्धचालक कहलाता है कैसे आप जानगे कि ये बाह या असुद्धी अपद्रब्य अर्धचालक होगा प्यरबच्चो क्योंकि हम लो वो depend करेगा प्यारे बच्चो अभी थोड़ी देर के लिए बताएंगे पहले आप बताओ यहां तक यह चीज़े क्लियर हो गई कि बाह अर्धचालक क्या होता है कि जब किसी सुद्ध अर्धचालक में किसी भी प्रकार का अपद्रभ्य मिला दिया जाए तो वो कौन सा उसको लिख लेते हैं फिर हम समझेंगे कि किस प्रकार की असुद्धी मिला रहे हैं और तब वहां पर और सारी चीज़े जानेंगे तो प्यारे बच्चो ध्यान से देखना हमने क्या कहा कि वे अर्धचालक जिन में कोई भी अगर असुद्धी मिला दी जाती है किसी भी प्रकार का मिस्रण कर दिया जाता है तो वो कौन सा अर्धचालक कहलाता है बाएं अर्धचालक या असुद्ध अर्धचालक कहलाता है कि इदनी बाते क्लियर हो गई प्यारी बच्चो अब हम असुद्या आपको यहाँ पर दो प्रेकार का मिला सकते हैं वो कौन-कौन से होती है मैंने अब आपको एक बहुत ही दमदार चीज़ बताने जा रहा हूं प्यारे बच्चो बहुत मजेगी बात बताने वाला हूं कि आ करना सिल्कान ध्या तो यहाँ थोड़ी देड़ कंई यह भाइज हम लोगों ने क्या कि जो सिलकान होता है वो सुद अर्धचालक होता सँसिंतर पिलेड़ता है एगर इस सुद अर्धचालक में यृमोनियम को मिला देते हैं प्यारे बच्चो इस ऐलमुनियम को क्या कर देते हैं मिला देते हैं या इस फासफोरस को मिला देते हैं तो दोनों को मिलाने के बाद दो प्रेकार के अर्धचालक बन जाएंगे ध्यान से देखना जब किसी भी सिलकान में तेरहूए ग्रूप वाले के तत्तों मिलाय तेरह ग्रूप वाले जो 13 होगे आवर्थ सांडी में 13 होगा नंबर का नंबर जो तत्व है अगर हम उन लोगों को मिलाएंगे प्याद़ बच्चो तो इनकी जो हो गया वह प्याद़ बच्चो आपका वो बाहे कच्छक में कितने इलेक्टरान होते हैं प्यारे बच्छों इन सब के कच्छक में बाहे कच्छक में केवल तीन इलेक्टरान रहते हैं यानि कहने का मतलब है कि ये तीन संयोजी इलेक्टरान वाले तत्त्तों हैं ये सब क्या है प्यारे बच्चो तीन सईयों जी वाले परमाड है क्योंकि इनके बाहे कोस में जो है तीन इलेक्टरान होता है इसलिए ये त्री सईयों जी परमाड कहा जाता है क्या कहा जाता है त्री सईयों जी ध्यांज देखें ये क्या है त्री सईयों जी और ये जो आप पंच सैयोंजी कहते हैं क्या आप कितनी बाते क्लियर हुई ? और यह चतुस सैयोंजी कह सकते हैं या 4 सैयोंजी वाले पर्मार कहे जाते हैं अब ध्यान से देखना कि जब किसी सुद्ध अर्द चालक में तीन सयोंजक वाले अपद्रव को मिला देते हैं तो क्या होता है कि यदि सिल्कान में हम क्या कर दे Almondium को मिला देते हैं फैरी बच्चो तो ये देखिए जब हम किसी भी सिल्कान के किरिश्टिली चालाक में जब किसी सिल्कान के सुद्ध अर्ध चालक में ऐलमूनियम को का कर देते हैं मिला देते हैं तो क्या होता है ध्यान से देखो प्यार बच्छो आपको पता है कि ऐलमूनियम के पास तीन इलेक्टरान है क्या है तीन इलेक्टरान ध्यान से देखना अगर इसका एक इलेक्टरान इस सिल्कान वाले से सेर कर लेता है चलो इसका एक इलेक्टरान इस से सेर कर लिया इसका ये अगला वाला इलेक्टरान इस सेर कर लिया और इसका अगला वाला इलेक्टरान इस इलेक्टरान से सेर कर लिया परंतु प्यारे बच्चो इस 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 इलेक्टरान के लिए इसके पास यहाँ पर हो जाता है एक रिक्तस्तान हो जाता है एक छिद्र हो जाता है जिसे हम होल कहते हैं प्यारे बच्चो इस छिद्र को क्या कहते हैं होल कहते हैं जिसकी हिंदी होती है प्यारे बच्चो कोटर क्या होता है प्यारे बच्चो कोटर होता है जो की पाजिट्व चार्ज होता है प्य इसी भी सुद्ध अर्थ चालक में हम तीन संयोजी वाले परमार्वों को मिलाते हैं तो क्या होता है ध्यान से देखना कि जब तीन संयोजी वाले परमार्वों मिलाएंगे तो इसका एक लेक्टरान इससे साजा करेगा इसका एक लेक्टरान इससे साजा करेगा परंतु इस सि का जो अर्ध चालक होता है अब ध्यान से देखना ये एक एलमूनियम मिलाने सुगा ऐसे सभी जड़ा एक खाली अस्तान हो जाएगा एक कोटर उत्पन हो जाएगा त्यानि कहने का मतलब है कि इनमें जो है जब हम किसी भी सुद्ध अर्ध चालक में तीन संयों जी वाले परम तो इसका नाम क्या हो जाएगा प्यारे बच्चो पी टाइब का अर्ध चालक क्या होता है पी टाइब का अर्ध चालक ये कौन सा हो जाएगा पी टाइब का अर्ध चालक क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो गई यानि हम कह सकते हैं कि ऐसे अर्ध चालक जिनमें आवे स्वाह कोटर होते हैं या जिन में कोटरों की संख्या अधिक होती है वो पी टाइब के अर्धचालक कहलाते हैं प्यारे बच्चो या हम दूसरे सब्दों में बोलें वे अर्धचालक जिन में सिल्क आई सोरी एसे बोलना चाहिए था कि जब किसी भी सुद्ध अर्धचालक सिलकान में तीन सयोजी वाले पर्मार को मिलाया जाता है तो जो अर्धचालक बनता है वो कौन सा अर्धचालक कहलाता है तरे बैच्चो पीर टाइब का अर्धचालक कहलाता है तो हम यहां लिख सकते हैं यह quarter है तो यह n h लिख रहे हैं यह greater than है n e से यानि number of hole ज्यादा है number of electron से प्यारे बच्चो यानि कहने का मतलब है कि quarter की संख्या यहां electron की संख्या से ज्यादा होती है अब हम ने आपको रड़ा नहीं मरवाना है ये चीझे नहीं बतानी है कि और चाला के अर्ध। क्यों की इंटाईप की संख्या जादा थी इसलिए इनै को पी अर्धूर हो गया आप इतनी इल्छालक हो गई मुझे बात करेंगे अगले अर्धू की अर्धूरक की ध्यांस दी कि जब किसी सुद्ध अर्ध चालक में हम लोग क्या करते हैं पंच सयोजी वाले परमार को का कर देते हैं मिला देते हैं यानि जब किसी सिलकान में फासफोरस को का करते हैं मिलाते हैं तो प्यारे बच्चों यहां दिखाया गया है कि जब हम किसी सिलकान को क्या करते हैं फॉरस्ट के बाहतम कोश में पांच इलेक्ट्रान उपस्तित हैं दोस्तों तो ध्यान से देखना कि इसका एक इलेक्ट्रान इस सिल्कान को देगा इसका एक इलेक्ट्रान इस सिल्कान को देगा इसका पास फॉरस्ट का तीसरा इलेक्ट्रान इससे शेयर कर लेगा और चौथ सिलकान से साजा नहीं कर रहा है किसी सिलकान से सेयर नहीं कर रहा है पैर बच्चो तो ये इलेक्टरान मुक्त इलेक्टरान हो जाएगा और ये इलेक्टरान पूरे सिलकान में दोरने के लिए स्वतंत रहेगा अर्थात इसके कारण इसमें धारा का प्रवा हो जाएगा ये एक फासफुरस को मिलाने से होता है अगर प्यारे बच्चो इसी प्रकार कई फासफुरस होंगे तो यहांकि संख्या है यहां कि र्ड़ पढ़ते हैं is आपन रपाउल को यह एलेकटव में यहां अब आपकी इतनी बात क्लियर हुई कि N टाइब का अर्धचालक क्या होता है इतनी बात आपकी क्लियर हो गई पूरी सारी चीज़े यह आपकी जो डाउट है वो पूरा मक्षन हो जाना चाहिए पैर बच्छो उसी के लिए मैं एक बाप फिर से बताना चाहरा हूं कि N कि यहां नंबर आफ इलेक्टरान ग्रेटर डन है नंबर आफ खोल से यानि यहां कोटरों की संख्या कम होती है और इलेक्टरानों की संख्या यहां पर क्या होती है जादा होती है तो पैर बच्छो जब किसी भी सुद्ध अर्धचालक जैसे सिलकान जर्मेनियम जब किसी को मिलाते हैं तो एंड टाइब का अरशालग बनता है प्यारे बच्चो इस प्रकार आपका ये टॉपिक समापत होता है आप इसका एक में कमेंड जरूर किजिए कि अभी तक कहिं भी किसी भी प्रकार कि हो तो लिए तो हमारी ले नेक्से हैं और वह वच्चो लिएंग जएिंग को सम्झे वाले हैं जो पी nouveau जंक्सन क्या होता है, PN Sindhi क्या होता है तो ध्यान से देखना प्यारे बत्चो कि PN जंक्सन या PN जंक्सन डायोड क्या होता है कि हमने यह बघला आपको बना करे रखा है ज़की अदो कि हमने कुछ समय पहले पढ़ा था कि P type के वे अर्दवीचालक होते हैं जिनमें प्लस यानि जिनमें हम कह सकते हैं प्यारबच्चों कि जिनमें धनावेस ज्यादा होते हैं जिनमें धनातमक चार्ज ज्यादा पाया जाता है और यन टाइप के वे अर्धचालक होते हैं जिनमें रिडातमक चार्ज ज़्यादा पाया जाते हैं यानि हम यहां यह कह सकते हैं कि नंबर आफ इलेक्टरान ज़्यादा होता है नंबर आफ होल से और यहां पर क्या होता है नंबर आफ होल ज़्यादा होता है नंबर आफ इलेक्टरान से यानि कहने का मतलब है कि इस वाले अर्धचालक में पॉजिटिव चार्ज जादा होता है और इस वाले अर्धचालक में निगेटिव चार्ज जादा होता है अब क्या होता है कि जब हम किसी पी टाइब के अर्धचालक और N type के अर्धचालक को PAS में लाते हैं पैदवच्चो यानि J जब के C P type के अर्धचालक को N type के अर्धचालक से जोडबा जाता है N type के अर्धचालक से मिला जाता है तो ये तो liquid है नहीं कि आप ऐसा अर्थचालक करोगे कि ये इसमें नीभू का अर्श N टाइब के अर्धचालक से जोड़ दिया जाता है तो क्या होता है आईए हम आगे चित्र बना लेते हैं तब आगे देखे तो प्यारे बच्चों हमने जैसा कहा कि जब किसी P टाइब के अर्धचालक को N टाइब के अर्धचालक के पास लाते हैं जब किसी P टाइब के संधी कहते हैं उसी परिसीमा को अर्था प्यारे बच्छो जब हम किसी पी टाइप के अर्चालक और यन टाइप के अर्चालक को दोनों को आपस में जोड़ते तो जो परिसीमा होती है जहां दोनों की संधी जहां दोनों एक दुसरे से जोड़ते हैं वही परिसीमा ही क्या कह प्यारा सा वर्ड आता है प्यारे बच्चों जिसे हम कहते हैं बीसरण क्या होता है बिसरण तो बिसरण के कारण अब आखिर आपको ये प्रस्न खा रहा होगा आपके दिमाग में ये चर्चा चल रहा होगा कि यार बिसरण किस चीज का नाम है बिसरण क्या हो सकता है प्यारे बच्चों तो दियान से देखना कि बिसरण क्या है वो क्या कहता है बिसरन का मतलब है कि अधिक सांदर्ता से निम्न सांदर्ता की और जाना अधिक सांदर्ता से निम्न सांदर्ता की तरफ जाना तो यहां मैं लिख दे रहा हूँ कि बिसरन का मतलब क्या होता है ध्यान से देखना बिसरन का मतलब क्या होता है कि अधिक सांदर्ता से अधिक सांदर्ता से निम्न सांदर्ता की तरफ जाना अभी सांदर्ता आप नहीं समझ पा रहा हूंगे मैं बता रहा हूँ अधिक सांदर्ता से निम्न सांदर्ता की तरफ जाना या निम्न सांदर्ता की और जाना ध्यास दिखे निम्न सांदरता की ओर जाना चलिए अब हम बात करते हैं क्या होता है सांदरता का मतलब कहनी का मतलब क्या है कि मतलब है पहले बिच्चों कि जो भी आवेश जो भी आवेस जिस अर्धचालक में जादा पाई जा रहे है यानि अगर झैसने इसमें negative charge जादा है तो ये negative charge सोचेंगे कि हम इधर की तरफ चले जाएं क्योंकि इनकी संख्या यहाँ पर जादा है इसलिए इधर की तरफ आना चाहते हैं और जो positive charge होते हैं वो P-type में ज्यादा पाये जा रहे हैं तो ये इधर से इधर की तरफ जाने को सोचेंगे यही रधान का मतद्स समझ गये होंगे अब हम्स बिसरन बता रहें ध्यादिखाह। जब हम P-type के अर्ध चालक को आपस dawते हैं तो क्या होता है लुच जो इसके और लग्रवाले चार्ज होते हैं वो क्या होते हैं P-type के अर्ध चालक में आ जाते है क्या हो जाता है प्यारे बच्चो पी टाइब के अर्धचालक में आ जाते हैं विसरण के कारण यन टाइब के जो रिडातमक वाले चार्ज होते हैं वो क्या आ जाते हैं पी टाइब के अर्धचालक में आ जाते हैं और जो पी टाइब के प्लस वाले चार्ज होते हैं वो एन प्रेकार संधी के दोनों तरफ विपरीत आवेश का एक परत बन गया संधी के दोनों तरफ यह जो परिसीमा है इसे हमने संधी का नाम दिया था तो संधी के दोनों तरफ देखिए संधी के इससे पहले यहां विपरीत रिरात्मक था तो रिरात्मक का विपरीत प्लस है और इधर धनात्मक का विपरीत माइनस है तो संधी के दोनों तरफ संदी के दोनों तरफ एक क्या बन गया विपरीत आवेसों की एक परत बन गई जिसे हम आवच्छय परत कहते हैं तो प्यारे बच्चो इस पूरे छेत्र फल को क्या कहते हैं आवच्छय परत कहते हैं या हम कहते हैं प्राचीर बिद्दुत छेत्र कहते हैं अच्छय परत या हम कह दें प्राचीर बिद्दुत छेतर प्राचीर बिद्दुत छेतर जिसकी जो दिशा होती है प्यारे बच्चो वो प्लस इधर से इधर की तरफ प्लस से माइनस की तरफ हमेशा बिद्दुत छेतर की दिशा होती है तो इसकी दिशा क्या हो जाएगा विप्रीत प्रकार के आवेश एकत्रित होते हैं वो हमारे क्या कहलाते आउचय परत या प्राचीर विद्धुच्छत्र कहलाता है क्या इतनी बाते आपकी क्लियर हुई एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं आप उसको फिर से समझ लिजेगा कि संदी के दोनों तरफ वि की ओर होती है एन से पी की ओर होती है क्या इतनी बाते आपकी क्लियर हो गई अब ध्यान से देखना अगर जो बच्चा पार्टी लोग ये सोच रहे होंगे कि प्लस वाले माइनस वाले मिलकर उदासीन हो गए होंगे प्लस वाले माइनस का ही नहीं मिले तो प्यारे बच्च वाले प्लस के पास नहीं गे ध्यान से देखना फर्स्ट चैप्टर में अध्याय नंबर एक में आपको बताया गया होगा प्यारी बच्चो कि क्या बताया गया था वहां पर अध्याय एक में बताया गया था कि जब जब जो बिद्दुचित्र है मान लेते हैं कि बिद्दु की तरफ है विद्दृच्चित्र की है इधर सी दर की तरफ है अगर हम इस पे कोई प्लस neutron रखेंगे और कोई क्या negative चर्जर रखेंगे अगर यदि कיסी विद्दृच्च्च्च रख दिया जाए और negative चर्जर रख दिया जाए तो बिद्दुछेत्र जो होता है प्लस वाले चार्ज पर बिद्दुछेत्र की दिशा में बल लगाता है अर्थात कहने का मतलब है कि यदि हम बिद्दुछेत्र में कोई positive charge रखते हैं तो वो बिद्दुछेत positive charge को अपने ही तरफ अपने ही तरफ बल लगाने का प्रयास करता है परंतु जो निगेटिव चार्ज होता है उस निगेटिव चार्ज पर ये अपोजिट दिसा में बल लगाता है यानि कहने का मतलब है कि जब हम किसी बिद्धुचित्र में पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज रखते हैं तो पॉज इतनी बाते आपकी मक्खन हो गई होंगी तो आपको यह भी चीजे समझवाने लगेगा कि क्यों प्लस माइनस से नहीं मिला ध्यान से देखना अब क्या है प्यारे बच्चो कि यह जो यह इसकी दिशा इधर से इधर की तरफ है अब यह जो बिद्दुच्छित्र है उसकी दि प्लस चार्ज है यह जो पी टाइप के प्लस चार्ज है अब इधर की तरफ नहीं जा पाएंगे यानि कहने का मतलब है कि इस दिवार को पार नहीं कर पाएंगे जिसके कारण प्लस और माइनस आपस में मिलते नहीं है और प्यारे बच्चो जो इधर का निगेटिव प्लस को इधर की तरफ ठेलेगा जिससे पी वाला प्लस इधर नहीं जा पाता और संधी पर किसी भी प्रकार की कोई उदासीन की घटना नहीं घटित होती बताओ बच्चा पार्टी आपकी डाउड क्लियर हो गई कि प्लस माइनस क्यों नहीं मिलते तो प्यारे बच्चो इ इसकी जो बोल्टेज होती है ध्यान से समझना जो इसकी बोल्टेज होती है वो मिनिम्मम 0.5 बोल्टेज होता है क्या होता है 0.5 बोल्टेज क्या होता है 0.5 इस बात को ध्यान देना जो यह प्राचीर विद्दू छेतरानत इसका जो बोल्टेज होता हो कम से कम 0.5 बोल्ट करते हैं प्यारे बड़्य ध्यान से देखना कि आप हम कैसे बाइसिंग करते हैं कैसे कैसे PN संधी को हम लोग PN संधी में कैसे current को फ्लो कराते हैं वुस्की की बात करेंगे जहां से आपके एक्जाम में प्रश्न स्था है कि पी एन संदी में धारा का प्रवाह कैसे होता है अग्रभिनत और पस्चभिनत फारवर्ड बाइसिंग रिवर्ड बाइसिंग फारवर्ड बाइसिंग रिवर्स बाइसिंग यह दोनों बाइसिंग के बारे में चर्चा करेंगे तब से पहले आप उसका इस इन सभी का एक के एक्जाम में बढ़िया सा प्रश्न बनता है ता यह हम समझते हैं बाइसिंग को भी अन्य टॉपिकों की जैसा एकदम मक्ष किसी भी पियन संदी को बैटरी से जोड़ना ही बाइसिंग कहलाता है इसका दो पिधी है इसकी दो प्रेकार है एक आपकी फारवर्ड है प्रवच्चों उसके नाम आपके हैं तो सभी नाम आप जानते रहेंगे पता नहीं किस नाम से पूछ ले तो प्रवच्चों ध्यान से देखना मैंने बताया बाइसिंग क्या होता है किसी भी पियन संदी को या पियन संदी को क्या प्रवच्चों पियन संदी को बैटरी से जोड़ना ही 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 बैटरी से होता है अग्र दिस जिसे हम अग्र अभिनत भी नाम देते हैं तो ध्यान से देखिएगा अग्र अभिनत नाम दे ठीक इसकी इंगलिस होती है फारवर्ड बाइसिंग क्या होता है फारवर्ड बाइसिंग और जो सेकेंड नंबर होता है सेकेंड नंबर होता है पस्च दिसी क्या होता है सेकेंड नंबर हम कह सकते हैं पस्च अभीनत भी होता है अब हम इन दोनों को समझते हैं कि कैसे इस अभीनत में कैसे जोड़ते हैं अभी आपने पढ़ किया था कि PN संधी तो प्यारे बच्चो सबसे पहले हम क्या बनाएंगे PN संधी बना लेते हैं तो प्यारे बच्चो ध्यान से देखेगा कि अग्र अभिनत क्या होता है जब किसी PN संधी को जब किसी PN संधी का जो P सिरा होता है वो बैटरी के positive terminal से जुड़ा हो और यन सिरा बैटरी के negative terminal से जुड़ा होता है तो इस प्रेकार के अभिनत को अगर अभिनत का नाम देते हैं एक बार मैं फिर से बता रहा हूं प्यारे बच्चों ध्यान से देखना क्या process होता है कि जब PN संदिके P सिरे को positive terminal से और यन सिरे को negative terminal से जोड़ देते हैं तो इस प्रेकार का जो अभिनत होता है या इस प्रेकार का जो बैसिंग होती है वो अगर दिसिक या अगर अभिनत कहलाता है क्या इतनी बात आपकी मक्षन हो रही है कि अगर दिशिक क्या होता है प्यारी बच्छो जब PN संदिका P सिरा पॉजिटिव टर्मिल से यन सिरा निगिटिव टर्मिल से जुड़ा हो तो इस प्रेकार की जो बैसिंग होती है वो अगर दिशिक या फारवर्ड बैसिंग कहलात है क्या इतनी बात क्लियर हो गई अब इनमें जब हम किसी भी बैटरी को पियन संदी को अगर दिसीक में जोड देते हैं तो अगर अभिनत में जोडने के कारण जो पी छेतर का ये कोटर होता दियान से दिखे जो मैंने ये पिंड करके रखा है इसे हम कोटर नाम दिये हैं जो कि पाजिट्व चार्ज है ये कोटर है और जो ये रिक्त अस्तार है इसे हमने इलेक्टरान का नाम दिया तो आप भ्रम में ना रहिएगा तो मैंने लिख दिय ये elektron वो quarter हो गया, ध्यान से दिखिए क्या होता है, कि जब हम अगर अभीनत में जोडते हैं तो ये जो quarter होते हैं ये सारे quarter बैटरी के प्लश टर्मिनल के कारण P के सारे quarter य twee में जाने लगते हैं और य extreme leuke텐 सारे electron Pgreen में आने लगते है तो N Hearts के सारे electron Pforme में और पी छेत्र के सारे कोटर किसमें जाने लगते हैं प्यारे बच्छो किसमें जाने लगते हैं बताओ इलेक्ट्रान के कारण धारा उत्पन हो रही है इसलिए प्यारे बच्चो इसकी जो बैलू होती वो बहुत जादा होती है तो कैसे आपको अगर अभिनत में धारा कैसे प्राहित होती कैसे आपको एक्जाम में लिखना है वो ध्यान देना जब किसी भी PN संदी का जो P सिरा होता है वो बैटरी के पाजटू टर्मिनल से और यन सिरा बैटरी के नेगेटू आले टर्मिनल से जोड़ा होता है तो इस प्रेकार की जो बाइसिंग होती है वो फारवर्ड बाइसिंग या अगर अभिनत कहलाता है प्यारे बैट्चो जब किसी भी PN संदी को अगर अभिनत में जोड़ा जाता है तो P चेतर के सारे कोटर यन चेतर में और यन चेतर के सारे इलेक्टरान P चेतर में जाने लगते हैं जिसके कारण PN संदी में एक बहुत बड़ा धारा उत्पन होती है या एक बड़ी धारा प्रपवायित होती है जिसे हम अगर धारा कहते हैं प्रांचीर विभव है जब हमने पीछले वाली टोपिक में लोड़ी सी चर्चा किया था कि 0.5 voltage होता है अब मैंने चर्चा किया था कि पीयन संदी में जो आउचय परद बनता जो विभव प्राचिर बना था वह 0.5 बोलता तो जब तक प्यारे बच्चों हमारे कहने का मतलब है कि जब तक जब तक ये जो बैटरी लगा के रखे हो ये जो आप बैटरी लगा के रखे हैं जब तक इसके द्वारा जो बोल्टेज होता है वो 0.1,0.2,0.3,0.4,0.5 जब तक 0.5 से कम रहता है तब तक इस पीयन संदी में किसी भी प्रेकार की कोई धारा प्रवाहित नहीं हो है परण तु जहों ही 0.5 बोल्टेज से ज्जादा बोल्टेज देते हैं तो त्वहं ये जो धारा बहने वाली जो धारा रहती है वो धारा YEAH क्या हो जाती है पेर रवच्चो इनक्रीच कर जाती है 1ie 1 धारा बढ़ जाती है इसे हम क्या करते हैं इस जятся बोल्टेज पैंद् है क्या इतनी बात आपकी clear हुई प्यारे बच्चो इतनी बाते आपको समझ भाई एक बार मैं फिर से बताना चाह रहा हूँ कि जब हम लोग जो यह बैटरी जोड़े हैं इस बैटरी का जो है यहां से लेके यहां तक के बीच में रखते हैं तो धारह बहुत नाम मातवी प्रवाइट होती पर जैसे ही इसते जारा लेते तो जो बहने वाली धारा होती हो बढ़ जाती है प्यारे बच्चो, एक आयक ये इसका क्या हो जाता है, ग्राफ हो जाता है प्यारे बच्चो, इस प्रेकार आपकी अगर अभिनात, फारवर्ड वायस्म प्लूरर्प से समांप्त होता है, उमीद है का आपको अच्छे तteenth में भी आया होगा अब ध्यां से देखेगा पस्च अभिनाथ या पस्च दिशिक किसे कहते हैं पेरवच्चोँ जब दिय क्या सकते है की जो पीन संदी के जो पी अर्धचालक होता है अगर वह बैटरी के रिड टर्मिनल से जुड़ा है और जो यन सिरा है वो बैटरी के प्लस वाले टर्मिनल से जुड़ा है तो इस प्रेकार के बाइसिंग को पस्च अभिनत या हम रिवर्स बाइसिंग कहते हैं एक बाइ फिर से आप क्लियर किजिए कि जब हम पी सिरे को जब पी वाला जो अर्ध चालक होता है वो बैटरी के निगेट्व टर्मिनल से जुड़ा होता है और यन वाला सिरा जब बैटरी के पॉजिट्व टर्मिनल से जुड़ा होता है तो इस प्रेकार की बाइसिंग कौन सी बाइसिंग कहलाती है यानि पश्च दिसीग या पश्च अभिनत कहलाता है कैसे हमको लिखना है कि जब हम PN संदी का P Sira जब किसी भी PN संदी का P Sira बैटरी के निगेट्व टर्मिनल से जड़ा हो जो यन सिरा है वो बैटरी के पॉजिट्व टर्मिनल से जड़ा हो तो इस प्रेकार के बाइसिंग को रिवर्स बाइसिंग या पश्च अभिनत कहते है प्यारी बच्चो अब इसमें धारा का प्रवाह कैसे होता वो ध्यान से देखो क्या होता है जब हम किसी भी PN संदी को पस्च अभिनत में जोड़ देते हैं तो जो ये बैटरी का जो निगेट्व टर्मिनल होता है वो P6 में उपस्तित सभी कोटरों को अपनी तरफ खीचने लगता है यानि कहने का मतलब है प्यारवचो पी छेतर के कोटर बैटरी के निगेटू सिरे की तरफ चलने लगते हैं और यन छेतर के सारे इलेक्टरान बैटरी के पाजिटिव सिरे की तरफ चलने लगते हैं इस प्रकार जो आवेश वाहक होते हैं वो संधी से दूर जाने ल जो आपका कोटर है तो इन इलेक्ट्रानों के कारण परिपत में एक नाम मात्र का एक कम धारा एक सुच मधारा एक तिछर धारा प्रहित होती है एक बाए मैं फिर से क्लेर करना चाता हूँ कि जब किसी भी पी अन संदी को पस्च अभिनत अर्थात रिवर्स बयास में जोड़ दिया जाता है तो P-6 के सारे कोटर बैटरी के रिड़ सिरे की और जाने लगते हैं और Y-6 का सारा इलेक्ट्रान बैटरी के प्लस टर्मिनल की तरफ जाने लगता है जिसके कारण संदी में किसी भी प्रकार की कोई भी धारा प्रहित नहीं होती परन्तु ये जो अल्प संख्यक है अल्प संख्यका वेश्वाहग अर्था जो इलेक्ट्रान है उनके कारण संदी में एक तिछर धारा प्रहित होती है उसे ही हम क्या कहते हैं पस्च धारा या पस्च धारा कहते हैं या तो प्यारे बच्चो हम उसे क्या कहते हैं उतक्रम धारा कहते है क्या इतनी बात आपके clear हुई आईए फैज़ बच्को अब ध्यान से देखेगा जब इसमें जो धारा उत्पन होती उसकी़ास बाते क्या होती है कि जव तक हम लोग यह बैटरी के और राइण दिशा में दहना है कि जब करनेना है कि जब तक बैटरी के द्वारा दिया गया जो वो 0.5 BOTTEG तक रहता है तब तक जो व्हारे 5.5 इए ज़ान बढ़गता है यह जो उतक्रम धारा होती है उत््त क्रम धारा का मां एक-व suspended बर जाता फ्यारी बत्चों और इस बोल्टेज को हम कहते हैं भंजट बोल्टेजज क्या है भान जक भोल्टेज क्या को बता रहा कि नहीं हुई थी परन्तु अल्प संख्या कावे स्वाकों के कारेंट करेंड का फ्लो हुआ था परन्तु बहुत कम था प्यार बच्छो जिसे हमने उत्करमधारा का नाम दिया यह उत्करमधारा तब तक नहीं बढ़ती जब तक जो बैटरी के द्वारा दिया गया बोल्टेज 0.25 बोल्टेज प्रस्ण उड़ता है कि आखिर कैसे धारा बढ़ती है तो प्यार बच्छो जब आप लोग क्या करते हैं बोल्टेज बढ़ाते हैं तो जो इनके बीच यहां संधी के समीब यह हम कह दें कि पीयन संधी में एक बंध टूट जाता है पीयन संधी में जो बने सहस्णियों जो बंध होते हैं वो आपस में टूट जाते हैं जिसके कारण जो एक कोटर और एक इलेक्टरान उत्पन होता और बहने वाली धारा कामान एक आएक क्या हो जाता है पर जाता है तो प्यारे बच्छो आप इन दोनों की स्क्रिंशाट लेजेगा ग्राफ पर विशेश तोर पर ध्यान देजेगा क्योंकि आपके एक्जाम में ग्राफ जरूर पूछा जाता है तो आप उमीद करते होंगे कि हम आप आपको अगर दिसीक उपस दिसीक दोनों समझमाई होगी अब इस क्लास की लास्ट टॉपिक रहने वाली प्यारे बच्छो एक दम मोस्ट बेरी बेरी म की लेजे तो यहलं हम इस च्याप्टर की लास्ट टॉपिक की चरचा कर सकते यह जिंद लोग जो सकी से dinheiro है उनका सारा चिज़ें क्लियर हो सकी प nemustti क्लास को देखते हैं कि अवा profund जो है कि क्या होता है उटकारी होता है AC को DC में convert करने वाला ही दिष्टकारी कहलाता है यानि वह उपकरण वह युक्ती जिसकी सहायता से AC voltage को DC voltage में convert किया जाए AC signal को DC signal में convert किया जाए वो दिष्टकारी कहलाता है तो ये बाते हम लिख लेते हैं प्यारे बच्चों ध्यान से देखेगा कि वह उपकरण क्या वह उपकरण जिसकी सहायता से जिसकी सहायता से AC मतलब alternating current मतलब होता है प्यारे प्रत्यावरती था रहा है AC को DC में बदला जा सकता है DC में बदला जाता है DC में बदला जाता है प्यारे बच्चों क्या DC में बदला जाता है दिष्टकारी कहलाता है क्या कहलाता है प्यारे बच्चों दिष्टकारी कहलाता है क्या कहलाता है दिष्टकारी कहलाता है दिश्टकारी आपका दो प्रेकार का होता है एक होता है फूल एक होता है हाफ दिश्टकारी और एक होता है पहले बचो पूर दिश्टकारी विज़े हम कहते हैं हाफ तरंग दिश्टकारी और एक होता है पूर्ण तरंग दिश्टकारी तो आईए ध्यान से लिखेगा दिश्टकारी जो होता है या तो हम इनको ऐसे कह सकते हैं कि alternating current को DC में बदलना ही क्या कहलाता है दिश्टकारी कहलाता है यह आपका दो प्रेकार का होता है प्यरबच्चो एक होता है अर्ध तरंग दिश्टकार और दूसरा क्या होता है दूसरा होता है पूर्ण तरंग दिश्टकारी दिखान से देखेगा कि अर्ध तरंग दिश्टकारी क्या होता है और पूर्ण तरंग दिश्टकारी क्या होता है दिखान से देखो प्यरबच्चो ऐसे उपकरण ऐसे कुछ उपकरण होते हैं जो कि प्रत्यावर्ती धारा के आधे चक्कर को ही दिष्ट धारा में बदल पाते हैं वो क्या कहलाते हैं प्यार बच्छो अर्ध तरंग दिष्टकारी कहलाता है अर्थात अगर ये प्रत्यावर्ती धनातमक ये धनातमक ये क्या है तो ये कौन सी धारा है ये प्रत्यावर्ती धार यानि ये निवेसी सिगनल है ये इनुपूट सिगनल है प्यार बच्छो तो मैंने क्या कहा कि वह उपकरण जिसकी सहायता से हम प्रत्यावर्तिधारा के आधे चक्कर को ही DC में कनवर्ट कर पाएं आधे चकर को ही DC में वदल पाएं वह अर्ध तरंग दिश्टकारी कहलाता है क्या आप इतनी बात समझ रहें प्यार बच्छो अर्थात प्यार बच्छो कि हम इसके सिगनल को यदि हम इसके सिगनल को क्या कर पा रहें केवल आधे चकर को कनवर्ट कर पा रहें अर्थात केवल अगर हम धनात्मक चकर को कनवर्ट कर पाएं तो ये अगला रिदात्मक च और आधे चकर नहीं कण्वाट होगा अर्थ तरण दिष्टकारी क्या होता है ध्यान से दिगना उर्थ तरण दिष्टकारी क्या होता है कि वह उपकरण जिसकी सहाइता से प्रत्यावर्ति धारा के आदे चक्कर को, आदे चक्कर को ही हम क्या कर पाए, DC में बदल पाए, आदे ही चक्कर को, DC करंड में बदल पाए, वो हमारा क्या कहलाता है, प्यरे बच्चो, वो हमारा अर्ध तरंग दिश्टकारी कहलाता है, देखें, यहाँ पर जो माइनस है, जो रडातमक चक्कर है, प् करता है आधे चक्कर को कनवर्ट नहीं कर पाता वह हाफ वेव्रक्ति फायर कहलाता है वह अर्ध तरंग दिश्टकारी कहलाता है क्या इतनी बात आप समझ पाए यानि हम कह सकते हैं कि इसकी सहायता से इसकी सहायता से हम केवल प्रत्यावर्तिधारा के आधे चक्कर को की सहायता से प्रत्यावर्ति के आधे चक्कर को दिष्टधारा में बदल पाएं देश्ट धारा में बदल पाएं को करनवर्ट करता है आध्य को करनवर्ट क्यों नहीं कर पाता इसकी चर्चा भी हम पूरी डीटेल से लेंगे आखिर इसकी कार विधी क्या होती पहले आप यहाँ पर समझेए इतनी बात आपकी मक्षन हो रहे हैं अब हम बात करेंगे पूर तरंग दिश्टकारी तो ध्यान स देखना प्यारे बच्चो यह कोई प्रत्यावर्ती धारा है यह कोई क्या है प्रत्यावर्ती धारा है जिसके हमने किसी भी एक दो चक्कर की बात किया क्या होता है प्यारे बच्चो कि जो यह फुल बेबरेक्टी फायर होता है मतलब पूर तरंग दिश्टकारी होता है यह एक ऐसा उपकरण होता है जिसकी सहायता से हम प्रत्यावर्ती धारा के एक पूरे चक्कर को दिष्ट धारा में बदल सकते हैं वो क्या कहलाता है पूर्ण तरंग दिष्टकारी कहलाता है एक बार मैं फिर से बोल ला हूँ प्रत्यावर्ती धारा के पूरे चकर को अगर हम क्या कर दें दिष्ट धारा में बदल दें तो वो क्या कहलाता है पूर्ण तरंग दिष्टकारी कहलाता है यानि प्यारे बच्चो इसका घ्राफ कुछ हमारा इस प्रकार बढ़ने वाला है यानि इसका धनातमक चकर भी डीसी में बदल जाए प्यारे बच्चो इसका धनातमक चकर भी डीसी में बदल जाए और अगला रिडातमक चकर भी डीसी में बदल जाए अगला फिर से धनात produk होती है यह आपकी նिगनल होता है जिसे आप इन्पुट कहते हैं यानि हम लोग क्या करते हैं कि प्रत्या और जो यह हमारा निर्गत होता है जिसे हम आउट पुड कहते हैं प्यारे बच्चो तो आप देखे ध्यान से अगर यहां पर देख पा रहे होंगे तो प्रत्यावर्तिधारा का पूरा के पूरा चकर देशी में कनवर्ट हो जा रहा है तो इस प्रकार के उपकरण को पूर तरंग दिश्टकारी या फुल बेवरक्टी फायर कहते हैं क्या आपकी इतनी बाते मक्खन हो रही होंगी पहले बच्चो बुले बच्चा पार्टी अग पहले उपकरण जिसकी सहायता से प्रत्यावर्तिधारा के पूरे चकर को एक पूरे चकर को दिश्ट में कनवर्ट कर दे वह पूर्ण तरंग दिश्टकारी कहलाता है आप इसका एक स्कूर्ण दिश्टकारी फिर हम बात करेंगे अर्ध तरंग दिश्टकारी और पूर्ण ये निवेसी सिग्नल अर्थात कैसे ये प्रत्यावर्ती धारा के आधे चक्कर को ही बदल पाता है DC में और आधे चक्कर को DC में कनवर्ट नहीं कर पाता अखिर ये कैसे करता आईए हम समझते हैं प्रवच्चो ध्यान से देखना बहुत ही बहुत ही मक्षन वाली भास हम बता हो गया एक सिरा इसका प्लस होता है एक सिरा क्या होता है माइनस अगर हम प्रत्यावर्ती धारा के धनात्मक चक्कर की बात करें तो धनात्मक चक्कर के लिए ए सिरा पॉजिटिव होता है और बी सिरा क्या है निगेट्व है तो प्यारे बच्चो हम क्या कर रहे हैं ए सिरा पॉजिटिव है और बी सिरा क्या होता है निगेट्व होता है प्यारे बच्चो अब आप देख पा रहे होंगे जो ये पी अन संधी है पी अन संधी का जो प है वो positive से जुड़ा है और यन वाला किस से जुड़ा है negative से तो आपने पढ़ा था पैरे बच्चों कि जब P वाला positive से यन वाला negative से जुड़ा होता है तो अगर दिसिक होता है वो forward भायस होता है तो forward forward भायस में current प्रवाहित होती है प्यारे बच्चों इस बात को ध्यान देना है forward भायस में current प्रवाहित होता था परन्तू reverse भायस में बहुत संख्यकावे स्वाकों के कारण current का प्रवाहित प्रवाह नहीं होता इस बात को ध्यान से समझना अभी हमने पीछे वाले topic में पढ़ प्रत्यावर्ती धारा का यह रदात्मक चक्कर आया एक समय अंत्राल बाद प्रत्यावर्ती धारा की दिशा बदल गई यानि अगर कहने का मतलब है कि यदि धारा एकस से वाई की तरफ जा रही थी तो जब वाई से एकस की तरफ आई यानि कहने का मतलब है कि जब प्रत्यावर्ती धारा की दिशा बदली तो प्यारे बच्चो जो ए सिरा था वो निगेटिव हो गया और जो बी सिरा था वो क्या हो गया पॉजिटिव हो गया यानि यहां ए सीरा क्या हो गया निगेती हो गया और जो भी सीरा था वो क्या हो गया पैर बच्यो क्या इतकी बात आप समझे यानि जब प्रत्या वर्ठी धारा का रडात्मक्च कर आया तो फिसीर flirting 15 संदित हूं यह पस्च जिस्य감 में पहुँच गया कौन 25 यह कौनसा अभीनत हो गई फस् प्रत्यावर्ति धारा का रिरात्मक चक्कर आता था तो पियन संदियाफ की पश्च अभिनत में पहुच जाती थी जिसके कारण इसमें करेंड प्रवाहित नहीं होती थी और इस प्रकार आपका जो निर्गत बोल्टेज होता था वहां पर खाली हो जाता था अर्था तो वहा प्रत्यावर्ति धारा का आधा चक्कर किस प्रकार डीसी में करणोट होता है जिसे हम अर्थ तरंग दिश्टकारी कहते हैं अर्थ तरंग दिश्टकारी का कारिक कैसे होता आप समझेगे प्यार बच्छों इनमें दो ठुक कुंडली लगी होती है एक प्राथमी कुंडली एक second कुंडली प्राथमिक कुंडली में input जोड़ दिया जाता है और दितियक कुंडली के साथ दितियक कुंडली में एक PN संधी को जोड़ दिया जाता है एक बार फिर से मैं समझा रहा हूं कि इसमें प्राथमिक और दितियक नामक दो कुंडली होती है प्राथमिक कुंडली का धनात्मक चक्कर होता है तो ए पॉजिटिव होता है और बी निगेटिव होता है तो जिसके कारण ये पूरा जो पी अंसंधी होता है वो किस अभिनत में होता है प्यारे बच्चो अग्र अभिनत में होता है उसके कारण क्या होता है अग्र अभिनत में होता है और जब ये होता है तो इसके अंदर धारा प्रवाहित होती है पैरे बच्चो इस प्रकार आपका प्रत्यावरती धारा का धनात्मक चक्कर डीसी में करनोट हो जाता है परंतु परंतु जब हम निगेटिव की बात करते हैं जब रत्यावरतीधारा का ररातमग चक्कर की बात करते हैं तो ररातमग के लिए एए नीडेटी हो जाता है और बी क्यों पॉजीटिव हो जाता है ए कारण यह जो संधी है वह आपका किस अभिनत में पहwal क्वाइप पहुच जाता जिसके करण हम जानते हैं कि जब PN संदी आपका पस्ट अभिनत में हो जाता है इसमें कर्रेंट प्रवाहित नहीं होती तो यहां पर AC DC में नहीं बदलता तो अभी हमने इसका ग्राफ पीछले वाली टॉपिक में बना भी दिया था कि AC DC में कैसे बदलता है पहले बच्चों यहां तो हम बत नहीं होता परतू जब आगला धनात्मक चक्कर आएगा तो ऐगला धनात्मक चक्र पूर्प से चायोईगा DC में कर्वाहित नहीं होती और forward vicing में जो current होती है फ्लो होती है प्यारे बच्चो तो इस प्रकार जो आर्धतरंग दिश्टकारी होता है वो प्रत्यावरती धारा के आधे चक्कर को ही बदलने में सक्छम होता है उम्इध है कि आप इसकी कार्यविधी को समझ गए होंगे अब आप एक्जाम में कैसे लिखेंगे प्यारे बच्चो वो आप समझो कैसे लिखना है देखें ध्यानसे परे इसकी सन्चना लिख देंगे सरज़ना क्या लिख देंगे किन में दो कुंडलियां लगी होती है एक प्राथमी कुंडली एक दितियक कुंडली प्राथमी कुंडली में input यानि AC signal जुड़ा होता है और दितियक कुंडली में एक PN संदी और एक निरगत voltage जुड़ा होता है फिर उसके बाद इसकी कारविध होता है। B, सिरा होता है। जिसके कारण इसमें current होता है। परन्तु जब रिडात्मिक चक्कर होता है, पर्तिया और दिशा वदलता है। तो A, सिरा negative हो जाता है, B, सिराinta dousetrie हो जाता है जिसके 6-5 फोर्ण कारी करता है परे बच्चों आप इसका किसके इन सौड़ लेजिएगा फिर हम बात करने वाले हैं पूर्ड तरंग दिष्टकारी का कारे आए हम समझते हैं कि पूर्ड तरंग दिष्टकारी आखिर किस प्रकार प्रत्यावर्ति धारा के एक पूरे चक्कर को दिष्ट में दिष्टियक कुंडली होता है उसमें दो डायोड D1 और D2 जोडते हैं और जो आउटपुट होता है वो समांतर क्रम में जोडते थे और यहां पर जो आउटपुट होता था परे बच्चों यहीं अंतर होता है बस तो एक बार मैं फिर से आपको समझाना चाह रहा हूं कि इ जब हम बात करते हैं प्रत्यावरति का आधा धनातमक प्रत्या उड़ते रहा के आधे चक्करिके लिए असे ही चलता रहते हैं तो ए? ध्यान से देखना कि जब प्रत्यावर्ती धारा का आधा चक्कर धनात्मक होता है तो जो A सिरा होता है वो पॉजिटिव होता है और जो B सिरा होता है निगेटिव होता है ध्यान से एक बार मैं फिर से बोला हूं कि जब प्रत्यावर्ती धारा के आधा चक्कर धनात्मक होता ह आपका जो A है पॉजिटिव है और जो आपका B है वो निगेटिव है तो ध्यान से देखिए तो ये आपका P है ये आपका Yन है तो जब P पॉजिटिव से हो और N किस से हो निगेटिव से हो तो ये अगर अभिनत होता है अरथात बात करें प्याले बच्चो तो D1 किस अभिनत में हो जाता है अग्र अभीनत में किस में हो जाता है अग्र अभीनत में इसके लिए धनातमक अर्छक्कर के लिए और जो आपका डीटू होता है वो देखिए यहां पी जो है वो निगेटू से जुड़ा है अर्थात यहां जो डीटू है आपका यह जो डीटू है प्यारे ब प्रत्यावर्ती धारा का आधा चक्कर धनात्मक अर्ध चक्कर की बात करते हैं तो डीवन आपका अग्र अभिनत होता है और डीटू आपका पस्ट अभिनत होता है तो यहां पर करेंड का फ्लो होता है परन्तु यह जो डीटू है उससे करेंड का फ्लो नहीं होता अर्थात क कहने का मतलब है कि यहाँ पर इस वाले अभिनत में प्रत्यावरती धारा का आधा-धनcketमग चक्क दिश्ट में बदल जाएगा परांटु है यानि कहने का मतलब है जो हमारा दिश्ट राप्त हो रहा था यह आधा चक्कर यह डीवन के द्वारा बदला है डीसी में ठीक अब हम बात करेंगे अगले रिडात्मक चक्कर के लिए अगले रिडात्मक चक्कर के लिए ए सिरा आपका क्या हो जाएगा निगेटु हो जाएगा और बी सिरा क्या हो होता है तो ध्यान से देखना जब A क्या है negative है और B क्या है positive है तो ऑल्वां जो क्या है पस्च अभीनत है पस्च अभीनत है आपको पता है पस्च अभीनत में करेंट होता है वह नहीं होती प्लस और ऑस जब deserved है'T वह आपका अग्र अभीनत है कौन सा अभीनत है प्यारे बच्चो अग्र अभीनत है और इसमें जो current होता है वो flow होता है इस प्रकार आपकी जो प्रत्यावर्ती धारा का ये रिडातमक चक्कर होता है ये भी DC में क्या हो जाता है प्रत्यावर्ती धारा का एक पूर्ण चक्कर DC में बदलता रहता है एक बार मैं फिर से आपको समझा रहा हूं कि जब हम क्या करते हैं धनातमक अर्ध चक्कर की बात करते हैं तो धनातमक चक्कर के लिए A positive होता है B negative होता है जिसके कारण D1 अगर भीनत होता है D2 पस्ट भीनत होता है तो D1 अगर भीनत होने के कारण इसमे current flow होती है परन्तु D2 के पस्ट भीनत होने के कारण इसमे current flow नहीं होती अर्था प्रत्यावर्ती धारा का आधा जो धनातमक चक्कर है उसे D1 जो है दिष् से डीवन पस्च हो जाता अग्राभिनत हो जाता तो जो ही डीटू अग्राभिनत हुआ उसी वैसे ही डीटू से धारा प्राइथ होगा परन्तु डीवन से धारा प्राइथ नहीं होगा ठीक क्यों क्योंकि डीटू आपका अग्राभिनत में आगया ठीक वही चीज मैंने तो इसी यही इसकी कारविधी होती है पैरे वंचो इस प्रेकाल पोरे तरन दिष्ट कारी पूरे छक्र को देश्ट में बदल देता है आई आप इसका एक screenshot ले लिजी प्यारे बच्छो उम्मीद है कि आज की सिसन में आपको कहीं भी किसी भी प्रेकार की डाउट नहीं रहा होगा प्यारे बच्छो अगर कहीं भी डाउट रह गया होगा या मैंने आपको कहीं समझाने में कोई कमी छोड़ा होगा तो कमेंट सिसन में प्यारा सा कमेंट जरूर कीजेगा अगर आपको फुल मक्खन हो गई होगी तो प्यारे बच्छो सभी दोस्तों